नमस्कार, मेरा नाम संदीप सेनगुप्ता और ये electric vehicles Hindi. Tata Motors ने market share 90 percent market share hold किया हुआ है तीन व्हीकल्स के चलते। पर्सनल मोबिलिटी में हो गई आपकी नेक्सॉन EV और इधर हो गई टिगोर EV और उसके बाद कमर्शियल सेक्टर में हो गई एक्सप्रेस टी। बस तीन मॉडल के चलते मार्केट शेयर की 90 परसेंट इलेक्ट्रिक गाड़ी जो बिक्री हो रही है वो टाटा मोटर्स की है। और अब टियागो EV आ रही है। टियागो EV की जो कीमत है वो बहुत ही कम रखी गई है और अब तो इनकी मार्केट शेयर और भी ज़्यादा बढ़ने वाली है। वैसे ध्यान रखिएगा, टियागो EV को जब लॉन्च किया गया था तो साढ़े आठ लाख के प्राइस में उसको लॉन्च किया गया था। साढ़े आठ लाख से ग्यारह, साढ़े ग्यारह लाख, ग्यारह लाख अस्सी हज़ार तक जा रही थी उसकी कीमत। लेकिन अभी क्या हो गई कि टाटा मोटर्स ने वो इंट्रोडक्टरी प्राइस ही रखी थी, अभी बीस हज़ार रुपये हर मॉडल में बढ़ा दी गई है, यानी कि आठ लाख सत्तर हज़ार से टियागो EV की बेस मॉडल चालू होगी और टॉप मॉडल छूते छूते बारह लाख भी छू जाएगी। तो देखिए, ये थी अभी की एग्जिस्टिंग मार्केट में जो गाड़ियां हैं। लेकिन टाटा ने एक्सपो, ऑटो एक्सपो 2023 में दो नए गाड़ी और दिखाए जो कि आगे जाके भविष्य में लॉन्च होने वाली। तो टोटल छः गाड़ी टाटा मोटर्स जो है लॉन्च करने वाली। दो गाड़ी एकदम हाल ही में बहुत जल्दी, दो गाड़ी थोड़ी देर बाद और दो गाड़ी काफ़ी समय लग जाएगा, तीन साल के करीब, दो तीन साल के करीब लग जाएगा। उस सब के बारे में इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो सबसे पहले दो गाड़ी के बारे में बताते हैं जो कि बहुत जल्दी लॉन्च होने वाली है, या तो इस साल के अंत में या फिर आने वाले साल के बिगिनिंग में, शुरुआत में लॉन्च होने वाली है। एक तो हो गई टाटा एल्ट्रोज EV, इसको काफ़ी समय से दिखाया जा रहा है, इस बार भी दिखाया गया। एल्ट्रोज EV की जो एक्सटीरियर रहेगी डेफिनेटली एकदम जो उसकी एल्ट्रोज जो प्रीमियम हैचबैक है पेट्रोल में, बिल्कुल उसी की तरह रहने वाली है बाहर से देखने के लिए, बस कलर चेंज रहने वाला है। और अंदर बैटरी पैक में मल्टीपल ऑप्शंस रहेंगे, शायद तीन रहेगा, क्योंकि ये एक बहुत अच्छी स्ट्रैटेजी है, जिसको भी लेना है अपने सहूलियत के हिसाब से वो अपनी बैटरी पैक को चूज़ कर सकते हैं। प्रीमियम हैचबैक है, बहुत सारे फीचर्स हैं और फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग के साथ आती है एल्ट्रोज EV। और उसी की तरह दूसरी जो मॉडल है वो है पंच EV, वो भी अगले साल के शुरुआत में आने वाली है। कॉम्पैक्ट एसयूवी है, फाइव स्टार रेटिंग के साथ आती है और इसमें भी बैट, बैटरी ऑप्शंस अलग-अलग रहने वाले, लेकिन 25 से 30 किलोवाट आवर की बैटरी ऑप्शंस रहेगी, क्योंकि इसकी जो कीमत है उसको 15 लाख के नीचे रखना है टाटा मोटर्स को, ताकि फेम टू सब्सिडी मिल सके, क्योंकि 15 के ऊपर चली गई फिर नेक्सॉन के साथ कंपटीशन में आ जाएगी और लोग नेक्सॉन को ही प्रेफर करेंगे। लेकिन ध्यान रखिए दोनों मॉडल्स टाटा मोटर्स बहुत जल्दी निकालने वाली है, क्योंकि 2026 के मार्च 31 तारीख में फेम टू सब्सिडी बंद हो रही है, उसके बाद फेम टू सब्सिडी मिलने वाली है नहीं। तो ये दो मॉडल्स की कीमतों को कम रखा गया है और जितना उनको विंडो मिल सके बेचने के लिए उसी में उन लोग इसको लॉन्च करने वाले हैं। अब अगले दो मॉडल्स के बारे में बात करते हैं जो 2024 के अंत में या 2025 के शुरुआत में भी लॉन्च हो सकती है, और वो है सबसे पहले टाटा सिएरा EV। देखिए टाटा सिएरा EV, सिएरा तो चलिए जो मॉडल है वो पहले पेट्रोल में बिकती थी, पेट्रोल हो गई डीजल हो गई में बिकती थी, पुरानी गाड़ी थी, उसको अभी वो नई इलेक्ट्रिक वर्जन में ला रहे हैं। बहुत स्पेशियस है, फ्यूचरिस्टिक दिखती है, बड़े बड़े खिड़की है, पैनोरामिक व्यू आपको मिलेगा हर तरफ से। बहुत खूबसूरत दिखने वाली सिएरा EV है, प्रीमियम हैचबैक में पड़ने वाली है उसकी कैटेगरी। तो उसमें अभी समय है, करीब 25-30 लाख तक भी जा सकती है उसकी कीमतें, उसमें अभी समय है। आप उम्मीद कीजिए कि 2024 के अंत में या फिर 2025 के शुरुआत में आपको टाटा सिएरा EV देखने को मिल जाएगी। उसके साथ tata harrier EV भी देखने को मिलेगी। टाटा हैरियर बहुत ही स्पेशल रहने वाली है, क्योंकि देखिए इसकी जो आर्किटेक्चर है वो सेम इसकी पेट्रोल या डीजल जो भी मिलती है उसी से इसको लिया जाएगा, और वो जो आर्किटेक्चर है वो रेंज रोवर से ली गई है, यानी कि बहुत ही सॉलिड, बहुत ही इनकी इंजीनियरिंग कैपेबिलिटीज़ जो है रेंज रोवर की लाई गई है हैरियर में, और उसको अभी EV फॉर्म में निकाला जाएगा। अगेन वो भी प्रीमियम हैचबैक ही रहने वाली है और समय लगेगा 2024 या 25 की शुरुआत में आप हैरियर EV एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब दो कॉन्सेप्ट कार्स के बारे में बात करते हैं। एक तो हो गई आविन्या, और आविन्या संस्कृत में हो गई इनोवेशन, और दूसरी हो गई आपकी कर्व EV। कर्व EV एक कूपे डिज़ाइन है, इस तरह की व्हीकल्स तो अभी भारत में बिकती नहीं है। काफ़ी फ्यूचरिस्टिक दिखती है दोनों व्हीकल्स, और जो उन्होंने जो दिखाया था, जो मॉडल्स उन्होंने दिखाया था वो ऑब्वियसली अभी कॉन्सेप्ट ही है, तो उसमें बिल्कुल वैसा तो रहने वाला है नहीं, लेकिन टाटा की जो एम्बिशन है वो दिखती है। इतनी अच्छी एक लाइनअप हमको मिल रही है अगले 2 से 3 साल के अंदर, और उम्मीद करते हैं कि टाटा मोटर्स हमें ग्राहकों को अच्छे अच्छे ऑप्शंस देगी और इसी तरह से मार्केट शेयर में अगर अच्छा कर रही है तो हक बनता है उसका मार्केट शेयर में। आप क्या सोच रहे हैं, अगर आप कोई टाटा मोटर्स के व्हीकल के बारे में इंतज़ार कर रहे हैं या फिर कोई ऐसी व्हीकल जो आप देखना चाहते हैं EV फॉर्म में, तो डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मेरे तरफ से मैं तो टाटा की नैनो EV को एक सॉलिड रगेड सेफ्टी वाले फीचर्स के साथ और स्ट्रॉन्ग बॉडी के साथ EV फॉर्मेट में मैं देखना चाहता हूँ। आप भी बताइए आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, और इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। संकल्प करें, विद्युत चुने।